अंडे के अंदर चूजे बिना किसी हवा के जिंदा कैसे रहते हैं, वह सांस कैसे लेते हैं? अगर आप गौर से अंडों को देखेंगे तो अंडों के बाहरी परत पर बहुत ही छोटे-छोटे छिद्र होते हैं, जिसके माध्यम से हवा अंडे के अंदर प्रवेश करती है। फ्लोरिडा के एक बंदे ने 22 मई 2010 को पूरे 10,000 बिटकॉइन से पिज़्ज़ा ऑर्डर किया था। तब बिटकॉइन की कीमत उतनी नहीं थी, लेकिन आज उसी 10,000 बिटकॉइन की कीमत लगभग 4,000 करोड़ है। एक वकील 40 स्वतंत्रता सेनानियों को फांसी से बचाने के लिए केस लड़ रहे थे। तभी एक खबर आई कि पत्नी की मृत्यु हो गई है। वह बिना शोक मनाए अपना कर्तव्य निभाते हुए 40 स्वतंत्रता सेनानियों को फांसी की सजा से बचा लिया और वह महान पुरुष है Sardar Vallabh Bhai Patel. Guinness book of world record के मुताबिक सुल्तान हसनल बोलकिया के पास अब तक पूरे 500 रोल्स रॉयल कार का कलेक्शन है। दोस्तों, हम बिना खाए दो महीने बिना पानी पिए एक हफ्ते तक जी कैसे सकते हैं, लेकिन वही हम बिना सोए 11 दिन तक ही जीवित रह सकते हैं। उसके बाद किसी भी इंसान की मौत तक हो सकती है। जब एक ऊँट पानी पीता है तो वह एक मिनट के अंदर ही 30 गैलन यानी लगभग 135 लीटर तक पानी पी सकता है, वो भी एक ही बार में। किसी सेब के बीज में साइनाइड नामक एक जहरीला पदार्थ होता है, इसलिए सेब के बीज ज़्यादा जानबूझकर नहीं खाने चाहिए। वैसे यह इतना खतरनाक भी नहीं है, इसका मतलब यह नहीं कि आप उसे जानबूझकर खाएं। दोस्तों, आपने कई लोगों से यह कहते हुए ज़रूर सुना होगा कि किसी भी व्यक्ति को ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी चाहिए, उनके सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है। दरअसल ज़्यादा टेंशन लेने से हमारा खून गाढ़ा हो जाता है और उसके थक्के जमने लगते हैं, जिससे कि हार्ट अटैक होने की समस्या बनी रहती है। अगर आपको नींद नहीं आ रही है तो आप निन्यानवे से उल्टी गिनती शुरू कीजिएगा। अधिकतर आप 50 तक की गिनती पूरी होने से पहले ही सो जाएंगे। और आखिर में, क्या आप जानते हैं किन्नरों का अंतिम संस्कार रात को ही इसलिए किया जाता है ताकि उनका मानना है कि जो आम व्यक्ति उनका अंतिम संस्कार होते हुए देख लेता है तो वह भी अगले जन्म में किन्नर ही होते हैं। एक बिच्छू छः दिन तक बिना सांस लिए जीवित रह सकता है।